मनोज जी, स्वागत आपका।
या आगे उनके जन।
मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आज एक चार्जशीट तो दाखिल हुई है, लेकिन जो गंभीर धाराएं लगी थी वो सब खत्म हो गई हैं। क्या बृजभूषण को शेल्टर दिया जा रहा है?
इससे पहले बहुत बार इस विषय पे बात हो चुकी है और आप जो कह रहे हैं कि क्या बृजभूषण को शेल्टर दिया जा रहा है, बृजभूषण को शेल्टर नहीं दिया जा रहा है, सरकारी संरक्षण दिया जा रहा है। और इस देश में ये साबित हो गया कि जो संविधान का अनुच्छेद जो चौदह ये कहता है कि everyone is equal before the law, कानून के सम्मत, ये संविधान का अनुच्छेद है चौदह, वो ये कहता है कि कानून के सम्मुख इस देश का सभी नागरिक के एक समान हैसियत है और उसके साथ कानून समता का व्यवहार करेगा। क्या अगर बृजभूषण शरण सिंह की जगह अगर कोई ये बदरू खान होते तो इनके साथ क्या होता, इसका अंदाजा पूरे देश को है और सभी को है। और हास्यास्पद नहीं, ये दुखद है और भयावह है कि जो बेटियां मेडल जब जीत के आती हैं तो जिनसे प्रधानमंत्री जी परिचय ही नहीं करते हैं, बल्कि परिचय को आगे बढ़ाते हुए वो कहते हैं कि आपके पीढ़ियों से मेरा संबंध है। उस नरेंद्र मोदी जी से, देश के महामहिम प्रधानमंत्री जी से ये देश की बेटियां जानना चाह रही हैं कि जिस बेटी से आपका पारिवारिक संबंध है, क्या उस बेटी के साथ भी आपका सांसद छेड़छाड़ करेगा, उनके साथ अपनी सारी ताकत का इस्तेमाल करेगा, तो आप इसलिए छोड़ देंगे कि आपका ये वो एक सांसद है।
जी,
भारतीय जनता पार्टी ने जो बेशर्मी दिखाई है, आपसे बता रहा हूं, चाहे वो हाथरस के कांड में हुआ, चाहे उन्नाव के कांड में हुआ, चाहे शाहजहांपुर में हुआ, जो भी हुआ, हमेशा भारतीय जनता पार्टी।
ऐसे अप्रोच क्यों है मनोज जी, कारण क्या है इसके पीछे?
देखिए, कारण का सीधा सीधा सवाल है कि इससे पहले इस देश में मैंने एक सवाल और हमसे पूर्व के वक्ता ने साफ साफ कहा कि क्या पास्को एक्ट अगर आप पढ़ेंगे आईपीसी में तो नॉन बेलेबल ऑफेंस है, जिसके पर पास्को एक्ट के तहत और bjp के कितनी महीनी से कह रहे थे कि एफआईआर लाज हुआ, आपने एफआईआर नहीं लाज करा। इस देश के माननीय उच्चतम न्यायालय ने जब आपको निर्देशित करा तब आपने एफआईआर लाज करा। आप कहां एफआईआर लाज करने वाले? और उस व्यक्ति पर जिसने कई सारे आपराधिक जिसके रिकॉर्ड हो, कई सारे जिसने अपराध किया हो, जो टीवीओ पे ऐसे खुलेआम कहता हो कि मैंने एक आदमी को गोली मारी, एक बड़े एक देश के बड़े पत्रकार के साथ इंटरव्यू था, मैं वो शब्द नहीं कह सकता, कहता अरे कहां किया, कैसे किया, इस तरह का अभद्र व्यवहार। तो ये अभद्र व्यवहार उसका नहीं है, उसके पीछे ये दिखता है कि केंद्र सरकार का, राज्य सरकार का उसको खुला समर्थन है।
पर सुनील शर्मा की बात सुनी, उन्होंने कहा कानून अपना काम कर रहा है, पुलिस ने जांच की, क्या पुलिस पर भरोसा नहीं है?
देखिए, एक, एक, एक लाइन है कि अपील भी तुम हो, दलील भी तुम हो, वकील भी तुम हो, गवाह भी तुम हो, जिसे चाहो हलाल कर दो और जिसे चाहो हम हराम कह दो। तो ये सरकार, उस सरकार पे मैं कह तो रहा हूं कि क्या किसी और व्यक्ति पे, अरुण तेजपाल को तो साहब आप जानते होंगे, तहलका के संपादक पर किस हालात में है साहब एफआईआर लॉन्च होने के बाद? वो इसलिए तो क्या ये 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 सरकार और नरेंद्र मोदी जी और UTTAR PRADESH के मुख्यमंत्री जी ये बताएं या भारतीय जनता पार्टी के प्रपंची प्रवक्ता बताएं कि इस देश में उनके लिए अब कानून दूसरा चलेगा, वो किसी के बहन बेटी को छोड़ेंगे, उसको संरक्षण दिया जाएगा, उसके पिताजी को मंत्री बनाया जाएगा, वो थार से कुचल भी देगा किसानों को, तो वो पूरा सीना तान के चलेगा।
जी। Thank you
और कोई अदना व्यक्ति, कोई गरीब अगर दलित पिछड़ा, मैं खत्म कर रहा हूं साहब, और खास करके अगर अल्पसंख्यक होगा तो उसे खुलेआम भूना जाएगा, उसे फनाया जाएगा, फंसाया जाएगा।
Chaudhary Pushpendra Singh, thank you, बहुत शुक्रिया जी।
यही भारतीय जनता पार्टी।
किसान आंदोलन से जुड़े।